जय हिंद फ्रेंड, EG Polytechnic में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। जैसा कि फ्रेंड्स हम लोगों ने इसके पहले वाली वीडियो में सभी टॉपिक कवर कर लिया, आज ये हम लोग नई टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। इसके पहले हमने पोर्टेबल फ्रेम पढ़ा, उसमें इंड कवर और हेड कनेक्शन हमने ये सब पढ़ लिया था, ठीक। तो आज हम लोग पढ़ेंगे प्रतिधारक दीवार। जैसा कि हम लोग जब भी कोई नया चैप्टर पढ़ते हैं तो उसका मतलब एनालिसिस करते हैं, ठीक। एनालिसिस करते हैं तो मतलब एनालिसिस करने के बाद उसमें जो भी बचता हो तो हम लोग उसे पढ़ते हैं, ठीक। उससे क्या होता है कि थोड़ा बच्चों को समझने में ड्राइंग आसानी हो जाती है और वो काफ़ी वे में अच्छे वे में समझ पाते हैं ड्राइंग को, ठीक। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग पढ़ेंगे प्रतिधारक दीवार, इसे इंग्लिश में रिटेनिंग वॉल बोलते हैं, और हम लोगों के स्लैब में cantilever Retaining wall पढ़नी है हमें, ठीक। इंट्रोडक्शन, और आप इसे देख कर ना समझिएगा कि ये मतलब पेपर में भी दिया जाएगा इंट्रोडक्शन वगैरह, ऐसा कुछ नहीं है, हम आपको समझाने के लिए सब वीडियो लाते हैं, ठीक। बेसिक इंट्रोडक्शन जितनी भी वीडियो उससे कोई आपको मतलब पेपर वगैरह में कुछ नहीं पूछा जाएगा, सब आपको केवल उसी तरह समझाने के लिए जाता है। तो रिटेनिंग वॉल होती क्या है और यह मतलब कार्य कैसे करती है, तो सबसे पहली बात तो रिटेनिंग वॉल ऐसी एक दीवार बनाई जाती है जो रिटेन का काम करती है, ठीक। कहने का मतलब वो पदार्थ जो ढीली अवस्था में होते हैं उन्हें रोकने के लिए रिटेनिंग वॉल का प्रयोग किया जाता है, ठीक। जो ढीली अवस्था में है, जैसे आपका पानी हो गया, रेत हो गई, मिट्टी हो गई, ठीक, तो इन सबों को रोकने के लिए एक रिटेन मतलब वॉल बनाई जाती है जो उनको रिटेन करके रोकती है, ठीक। जैसे आप जब भी जाएंगे तो देखेंगे वहाँ पर मतलब पहाड़ी हाईवे में आपने पढ़ा होगा रिटेनिंग वॉल, मतलब पहाड़ के किनारे, पहाड़ मतलब पहाड़ी रोड होते हैं ऐसे, रोड के किनारे ऐसे ऐसे बनाई जाती है। तो ये क्या करते हैं, जो भूस्खलन होता है, हिमपात वगैरह तो आता है तो ये रुकती हैं, ताकि अगर ये सीधे रोड पे आएंगे तो रोड ब्लॉक हो जाएगा या फिर कोई वाहन हो तो कुचल भी सकती है उस पर, तो इसलिए इसे बनाया जाता है, ठीक। कहने का मतलब यही है कि रिटेनिंग वॉल ऐसे बनाई जाती है। फिर आपने स्विमिंग पूल वगैरह में देखा होगा, फिर आपने जो है कि अंशतः भराव और अंशतः कटाव में जो रोड बनाए जाते हैं, तो अंशतः कटाव में तो नहीं, अंशतः भराव में जो अधिकतर रोड जो बनाए जाते हैं वो अंशतः भराव में ही बनाए जाते हैं, ठीक फ्रेंड्स। तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐसा, ठीक। तो चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पर, देखिए हम लोग को पढ़ना है स्टीम, और ये कुछ हम लोग बना कर वीडियो लाए हैं, इन सब का मतलब आरेख बना कर लाए हैं, इसमें मतलब इसमें बल कैसे कार्य करते हैं, मिट्टी का भराव वगैरह। तो देखिए जहाँ पर ये मिट्टी पाटी जाती है, ठीक, उससे बोलते हैं इनर फेस। सबसे पहले तो ये आपके यहाँ से यहाँ तक ये स्टेम हो गया, ये बेस स्लैब हो गया आपका, ठीक। ये जो आयताकार दिख रहा है ये बेस स्लैब है, और ये जो आपको ऊर्ध्वाधर दिख रहा है ये आपका जो है कहने का मतलब है स्टेम है, ठीक। स्टेम के जो सबसे ऊपर होता है वो टॉप होता है, सबसे नीचे जो होता है बेस होता है, ठीक। फिर इसके इधर जिधर मिट्टी नहीं पाटी जाती उधर आउट फेस कहेंगे, जिधर मिट्टी पाटी जाएगी उसे इनर फेस कहेंगे, देखो फिलिंग मटेरियल, ठीक।
फिर इसके बाद देखिए यहाँ से यहाँ तक जो दूरी होती है बेस स्लैब कहलाती है, पूरा ही बेस स्लैब है आपका, इसे कैपिटल बी से प्रदर्शित करते हैं। इधर टो होता है, इधर हिल होता है आपका, ठीक। मान लीजिए जब आपने यहाँ पर ये हम आरेख बना कर लाए हैं कि इस टाइम में जो मतलब भरी जाएगी मिट्टी वो किस प्रकार से कार्य करेगी, मेरे कहने का मतलब ये है। तो जो है फ्रेंड्स कि आपका जो यहाँ पर मान लीजिए जो आरेख बना कर लाया गया है, इसमें दिखाया गया है कि मतलब ऊपर जो है सबसे कम बल लग रहा है, उससे नीचे थोड़ा अधिक, उससे नीचे थोड़ा अधिक, उससे नीचे थोड़ा अधिक, मतलब नीचे जिस जिस प्रकार से वो आ रहा है उतना अधिक बल लगता हुआ जा रहा है, ठीक। तो यहाँ से नीचे आ रहा है तो ये सभी बल हॉरिजॉन्टल लग रहे हैं। तो जब ये बल यहाँ पर लगेंगे हॉरिजॉन्टल स्टेम पे तो इसे लेटरल फोर्स कहते हैं। अब लेटरल फोर्स लगेगा तो हॉरिजॉन्टल बल, तो लेटरल फोर्स भी दो प्रकार के होते हैं। अब देखिए लेटरल फोर्स दो प्रकार के कौन से कौन से होते हैं, तो एक एक्टिव प्रेशर होता है, एक पैसिव प्रेशर होता है लेटरल प्रेशर में, ठीक। तो जो एक्टिव प्रेशर होता है, एक्टिव प्रेशर होता है जब मतलब यहाँ पर जब आप मिट्टी पाटेंगे, मेरे कहने का मतलब जब यहाँ पर आप मिट्टी पाटेंगे तो ये मिट्टी के दौरान जब इधर है हॉरिजॉन्टल बल लगेगा तो उससे एक्टिव एक्टिव प्रेशर कहते हैं, ठीक। आप इधर टो की तरफ ही तो मिट्टी रहेगी आपकी, क्योंकि ग्राउंड लेवल है तो इसके नीचे ही रहेगा, तो इधर से भी मिट्टी कुछ प्रेशर लगाएगी। जब ये मिट्टी इधर से कुछ ऐसे प्रेशर लगाएगी तो इसे हम जो कहेंगे कि कहेंगे इसे जो है पैसिव, ठीक। अब आइए हम लोग थोड़ा देखिए इसमें चलते हैं इधर। अब ये जो आपका आरेख है, आरेख में जो आपको यहाँ से यहाँ तक की दूरी दिखाई दे रिजल्टेंट, रिजल्टेंट जो इसका होता है यहाँ पर कुछ कार्य करता है एच बाई मतलब नीचे से एच बाई थ्री पर, ठीक। और नीचे से आपने सोम वगैरह में पढ़ रखा होगा कि मतलब रिजल्टेंट बल क्या होता है, मतलब ये कहाँ पर काम करते हैं और कैसे कार्य करते हैं, ठीक। तो आपने सो में इस प्रकार के कुछ आरेख भी बनाए होंगे, तो I hope कि आपको ये समझ में आ रहा होगा, ठीक। ऊपर जो है मिनिमम प्रेशर लगता है, नीचे मैक्सिमम प्रेशर लगता है। और आप यहाँ से मतलब यहाँ पर जो है एच बाई थ्री दूरी पर हॉरिजॉन्टल पे एच बाई थ्री पर रिजल्टेंट बल लगता है। इसके ऊपर बल मतलब उसके ऊपर कम लगता है, इसके ऊपर नीचे अधिक बल लगता है, इसलिए हम हम लोग यहाँ से बाहर को कटल कर देते हैं, मतलब काट के निकाल लेते हैं, ठीक। ये तो हो गया। और देखिए फ्रेंड्स, बहुत बच्चे यहाँ से यहाँ तक की दूरी ले लेते हैं, हालांकि कई बुकों में भी इसे दिखा रखा है, लेकिन ये सही नहीं है, क्योंकि यहाँ से जब आप यहाँ से बल लेंगे तो इसे दिखाएंगे अलग, क्योंकि यहाँ पर देखिए स्मॉल एच बाई थ्री है, बच्चे कैपिटल एच बाई थ्री ले लेते हैं, ठीक। तो इसमें आप कन्फ्यूज ना होइएगा, स्मॉल एच बाई भी आप ले सकते हैं, ठीक। क्योंकि यहाँ से मतलब यहाँ से जो होता है ना, यहाँ से मतलब इसका आरेख मतलब जो इसका आरेख बनेगा इसका अलग आरेख बनेगा, क्योंकि यहाँ पर तो खैर आपकी मिट्टी भरी तो मिट्टी इस प्रकार से कुछ प्रेशर बनाएगी, ठीक। यहाँ का जो होता है यहाँ पर यहाँ पर बल कम लगता है तो यहाँ इसका बल कुछ ऐसे बढ़ता है, ठीक। यहाँ पर अधिक लगेगा, फिर कम, फिर कम, फिर कम, फिर कम, फिर कम, फिर कम, यहाँ तक आता है तो बहुत कम हो जाता है, ठीक। चूँकि मान लीजिए यदि फ्रेंड्स की मान लीजिए कोई मतलब पेन है, जैसे अब हम पेन को ऐसे खड़ी कर रहे हैं, ठीक, पेन को ऐसे खड़ा करके अब इधर से हम इसको ऐसे मतलब मान लीजिए एक ऐसे फोर्स लगा रहे हैं, ठीक। तो ये जब हम ऐसे फोर्स लगाएंगे तो ये इस प्रकार से झुकेगी, ठीक। अगर हम यहीं पर एक ऐसे यदि मतलब, मतलब कोई ऐसा पार्ट जो होता है कि अगर हम लगा देते हैं, जैसे देखिए अगर हम यहाँ पर कुछ एक ऐसा ऐसे पार्ट लगा देंगे ये ऐसे, तो ये इसे रिटर्न करेगा, मतलब पीछे से रिटर्न करेगा इसे कि तुम रुके रहे हो, ठीक। तो यहाँ पर की जो हाइट होगी वो तो हाइट खैर अधिक होगी, उसमें कम डायग्राम होगा, लेकिन यहाँ पर जो यहाँ से यहाँ तक की दूरी होगी फ्रेंड्स, यहाँ तक तो बहुत अधिक बल लगेगा ना इसके, वही मैंने कहने का मतलब है, ठीक। तो ये हो गया आपका यहाँ से यहाँ तक जो होता है बेस स्लैब हो गया आपका, ठीक। ये आयताकार होता है, एक समलंबाकार होता है, ठीक। ये जो आकृति आपको दिख रही है समलंबाकार होती है या आयताकार होती है, ठीक। और आप इसे समझ पा रहे होंगे। तो देखिए बेस स्लैब के दो पार्ट होते हैं, टो और हिल, ठीक। ये आपका टो हो गया और ये हिल हो गया। ये टो और हिल होने के बाद जो होता है टो और हिल, इसे हिंदी में पदाग्र कहते हैं और हिल को हिंदी में पात कहते हैं, ठीक। ये आपको हिंदी बच्चों के लिए। और जो होता है हिल जो होता है ग्रेटर देन टी, मतलब जो हिल होता है वो टे से बड़ा होता है टो से, ठीक। अब देखिए अब हम लोग पढ़ेंगे जो इसमें है कि टाइप ऑफ रिटेनिंग वाल्व, मतलब रिटेनिंग वाल्व कितनी प्रकार की होती हैं आपकी, ठीक। मेरे कहने का मतलब ये है। तो देखिए फ्रेंड्स रिटेनिंग वाल्व कुछ इस प्रकार से मैं लिख कर लाया हूँ, हालांकि ये तो पूरी नहीं है, और भी रिटेनिंग वाल कई प्रकार की होती हैं, फिलहाल जितना हमको उपलब्ध हो सका हमने किया, ठीक। मेरे कहने का मतलब है फ्रेंड्स ये है कि यदि आप मान लीजिए इंजीनियरिंग कर रहे हैं वगैरह, जो भी आप कर रहे हैं, तो कहने का मतलब है हालांकि जो है कि कोर्स पहले ही समाप्त कर दिया गया, तो कोर्स पहले समाप्त हो गया इसका मतलब ये नहीं है कि हालांकि समाप्त ही हो गया। आप जब भी किसी साइड वगैरह पे जाएंगे तो आजकल देखिए रिटेनिंग वाल जो है बहुत आसानी वे में जो है रिटेनिंग वाल आप देख रहे हैं फिगर, बहुत आसानी वे में रिटेनिंग वाल दोनों तरफ के आपने महामार्ग जहाँ पर हाईवे वगैरह बन रहे होंगे तो देखिएगा वो पाट कर हाईवे बनाए जाते हैं तो दोनों तरफ से जो आपको बड़े बड़े ब्लॉक दिखे दिखाए दिखते हैं उसी को ही रिटेनिंग वाल कहते हैं, ठीक। तो I hope कि आप समझ पा रहे होंगे। तो आप लोग वीडियो काफ़ी कम देख रहे हैं क्योंकि व्यू भी कम आ रहा है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग फिर से देखना का प्रारंभ करेंगे। चलिए फ्रेंड्स तो हम लोग चलते हैं। अब देखिए टाइप ऑफ रिटेनिंग वाल, प्रतिधारक दीवार के प्रकार। पहला तो होता है गुरुत्व या भारिश्रित दीवार, ग्रेविटी वाल। फिर दूसरा होता है टी आकार की प्रतिधारक दीवार, टी शेप्ड रिटेनिंग वाल। फिर होता है L shape retaining wall, T L shaped retaining wall, ठीक। फिर चौथा होता है पुस्ती पुस्ता प्रतिधारक दीवार, काउंटर फोर्ट रिटेनिंग वाल, ठीक। ये जो टी और एल आकार की होती हैं ये आपकी कांटिलीवर बीम के अंतर्गत आती हैं, ओके। कांटिलीवर बीम के अंतर्गत आती हैं, तो इन्हें हम लोग पढ़ेंगे आगे चल के। हम इसकी कुछ ड्राइंगें बना कर लाए हैं ताकि आप देखें तो आपको ये कुछ अच्छे वे में समझ में आए फ्रेंड्स, ओके।
तो देखिए यहाँ पर हम कुछ ड्राइंग बना कर लाए हैं और ये ड्राइंग आप देख पा रहे होंगे अच्छे वे में। देखिए पहली वाली ये जो ड्राइंग बना कर लाए हैं कुछ इस प्रकार से ग्रेविटी रिटेनिंग वॉल होती है, कुछ इस प्रकार से इसका आरेख बनाया जाता है। फिर यहाँ पर देखिए जो टी टाइप कांटिलीवर वॉल होती है कुछ इस प्रकार से होती है फ्रेंड्स। और टी टाइप जो कांटिलीवर बीम होती है इसी को जब हम कुछ निरंतर या कंटिन्यू आगे बढ़ा देते हैं तो ये आगे चल के काउंटर फोर्ट रिटेनिंग वॉल का मतलब रूप धारण कर लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर पहले आप इस आरेख को देखिए, ये इस आरेख को यहाँ से देखिए तो आपको लग रहा होगा कि ये देखिए टी इसलिए बोला जा रहा है फ्रेंड्स कि ये उल्टा टी आपको दिख रहा होगा, उल्टा टी आपको दिख रहा होगा, ठीक। तो उल्टा टी दिख रहा हो तो यहाँ पर भी उल्टा टी दिख रहा है, इसीलिए इसे हम लोग टी आकार का बोलते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर एक टी आकार का आपको दिख रहा है, यहाँ पर देखिए एक बटर लगाया है, यहाँ पर एक बटर लगाया है, चूँकि ये पलट नहीं ना पाए, यहाँ पर जब मिट्टी का प्रेशर इधर बने तो ये पलटने ना पाए कि ऐसा ना हो कि इधर ही पलट जाए, तो इसलिए इसमें बटर लगाया जाता है। फिर देखिए आपको जो होते हैं फीलिंग ये यल टाइप शेप की कांटिलीवर बीम है तो यल टाइप की आपने देख पाया यहाँ पर मिट्टी वगैरह भरेंगे। तो आपको इस डायग्राम को देखकर कुछ आइडिया लग रहा होगा ऐसा कि मतलब हाँ ऐसे हम लोगों को प्रतिधारित दीवार बनानी है और एक इस प्रकार से काम करती हैं। ओके फ्रेंड्स, ठीक। तो मेरे कहने का मतलब यही है फ्रेंड्स कि जैसे कि आपको कुछ आइडिया लग जाए, ठीक। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम लोग पढ़ेंगे thumb rule of cantilever beam. जैसा कि हम लोगों ने इसके पहले जो वीडियो शूट की थी हम लोगों ने, वहाँ पर हम लोगों ने देखा कि जो आपका वो था कि मतलब स्लैब मतलब आपकी न्यू थी, तो न्यू में हम लोगों ने देखा कि यहाँ से टू एच लेंगे, यहाँ से फोर एच लेंगे, इसकी इस स्टेम की हाइट इतनी होगी मतलब और इसकी हाइट इतनी होगी, तो हम लोग कैसे कैलकुलेट करके निकाल पाएंगे। थंब रूल का मतलब यही है कि आपको यदि रिटेनिंग वाल्व दे दी जाए, ठीक, यदि आपको रिटेनिंग वाल्व दे दी जाए तो आप निकालेंगे कैसे, कहने का मतलब यही है। ओके फ्रेंड्स, तो यदि मान लीजिए आपको दे दी जाए रिटेनिंग वाल्व, तो मेरे कहने का मतलब यही है कि यहाँ पर जो आपको ये जैसे मान लीजिए रिटेनिंग वाल्व दे दी गई, ठीक, अब इसमें आपको साइज ना दी जाए, जैसे यहाँ पर पंद्रह सेंटीमीटर टू तीस सेंटीमीटर लिखा गया है, ये साइज यदि आपको न दी जाए तो आप कैसे निकालेंगे। और फ्रेंड्स मैं बता देता हूँ, यहीं पर मैं बताऊँगा आपको अच्छे वे में कि आपको कैसे बनाना है, ठीक। दूरी होती है, इस जो होता है स्टेम का ऊपरी सिरा होता है, यहाँ ये जो होता है ये स्टेम का निचले सिरा होता है, ठीक। फिर ये जो होता है यहाँ से यहाँ तक ये होता है स्लैब की चौड़ाई, और ये होती है स्लैब की मोटाई, यहाँ से यहाँ तक की दूरी होती है टो, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी होती है हिल, ठीक। अब इसे हम लोग निकालेंगे कैसे, तो देखिए यहाँ पर कुछ हम लोगों ने हम लिख कर लाए हैं, जैसे कि यदि आपको बी निकालनी हो, मतलब ब्रिथ यहाँ से स्लैब की मतलब चौड़ाई कितनी रखेंगे, तो आप यहाँ पर लिखेंगे कि B is equal zero point four H to जीरो पॉइंट सिक्स एच। कहने का मतलब है आप जीरो पॉइंट फोर से आप जीरो पॉइंट सिक्स तक ले सकते हैं। इसमें जो एच है स्टेम की हाइट है, स्टेम की हाइट ऊपर से लेके पूरे नीचे तक की है, न्यू तक, ओनली स्टेम की हाइट नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद देखिए आपको यहाँ से यदि स्लैब की जो है चौड़ाई मोटाई निकालनी हो तो स्टेम की दसवीं भाग होगी, जो मान लीजिए दस मीटर हो तो आप इसकी एक मीटर जो है इसकी यहाँ से यहाँ तक मोटाई होगी, ठीक। अब देखिए इसमें यदि हमको टो निकालना हो, टो का मतलब जो होता है यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी टो हो तो ये बी बाई थ्री या बी बाई फोर, मतलब ये जो बी निकाले हैं आप यहाँ से यहाँ तक की दूरी, इसका यदि हम चौथाई भाग कर दें या तिहाई, तिहाई भाग कर दें तो हमको निकल जाएगा, ठीक। और टो को हिंदी में पदाग्र कहते हैं, इसको हिंदी में पात कहते हैं हिल को। और देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो पूरी हाइट होती है इसे कैपिटल एच, और यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट होती है इसे स्मॉल एच कहते हैं। ओके, आप इस बात को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट होती है आपकी ग्राउंड लेवल कहलाती है डेप्थ ऑफ फाउंडेशन। ठीक, डेप्थ ऑफ फाउंडेशन कैसे निकाले जाते हैं वो हम लोग अलग देख पाएंगे उसे। तो मेरे कहने का मतलब यही है, ठीक। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि अब देखिए यहाँ पर जो कुछ हम लोग डाटा लिख कर लाए हैं, इन डाटा को यदि आप समझ लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। ओके फ्रेंड्स, तो काफ़ी अच्छा होने का तरीका यह है कि मेरे कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है कि दीवार की कुल ऊंचाई कैपिटल एच आधार स्लैब के निचले सिरे से शीर्ष तक की कुल ऊंचाई, मतलब कहने का इसका मतलब ये जो अभी मैंने जस्ट समझाया आपको कि मतलब ये देखिए आधार स्लैब के नीचे से शीर्ष के ऊंचे, मतलब आधार स्लैब का ये निचला भाग यहाँ से तो इसे कैपिटल एच कहेंगे, ठीक। स्टेम शीर्ष पर चौड़ाई 15 सेंटीमीटर से 3 सेंटीमीटर, स्टेम का जो शीर्ष होगा आपको ऐसे ही देगा कि स्टेम का शीर्ष इतना ही इतना है, तो यहाँ से आप इसे तीस से पंद्रह से तीस सेंटीमीटर ले सकते हैं, ठीक। यदि आपको डाटा न दिया जाए और बोला जाए कि आप इसे स्टेम को बनाइए, प्रतिधारक दीवार आप कांटिलीवर बनाइए, तो आप कैसे बनाएंगे वही सब प्रोसेस समझाया जा रहा है, ठीक। और जब दिया भी जाएगा ना तो आपको पता नहीं रहेगा कि मतलब स्टेम का शीर्ष किधर है, स्टेम का निचला पोर्शन मोटाई कहाँ पर है, स्लैब किसे बोलते हैं, स्लैब की हाइट कितनी है, ऐसा पता ही नहीं रहेगा। टो किधर है, हिल किधर है, हिल बार कहाँ पर हम डालें, टो बार कहाँ पर हम डालें, तो यही सब कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए ये वीडियो सब हम लोग लाई जाती है। ओके, तो देखिए यहाँ तक हो गया ना। तो स्टेम के शीर्ष की चौड़ाई हो गई आपकी पंद्रह सौ, स्टेम के आधार की चौड़ाई, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये दोनों स्टेम मतलब ये जितना लिख कर लाया हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इसका स्क्रीनशॉट मार लीजिए और एक सौ दो बार इस वीडियो को इतना ही दूर प्ले रिप्ले करके देख लीजिएगा, ठीक।
करने का मतलब देखिए, अब स्टेम के आधार की चौड़ाई, स्टेम का आधार ये है, ठीक, इसे ना मानिएगा आप लोग ये स्टेम का आधार है, ना स्टेम का आधार ये है, ठीक, स्टेम का आधार है, ये तो स्लैब का आधार है, ये स्लैब की मोटाई है, ठीक। अब देखिए नीचे क्या बोला, स्टेम के आधार की चौड़ाई यदि आपको निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे, शीर्ष की चौड़ाई, शीर्ष की चौड़ाई प्लस प्लस फोर, फोर आप लेंगे गुणे स्टेम की ऊंचाई, मतलब यहाँ से यहाँ तक स्टेम की ऊंचाई स्मॉल एच आप यहाँ पर ले लेंगे, ठीक। टॉप वाइड, इसे टॉप बोलते हैं, इसे स्लैब बेस बोलते हैं इसे, ठीक। यहाँ से स्टेम की स्मॉल, स्मॉल यार इसी बात को बोल रहा है कि स्मॉल अगर स्टेम की हाइट कैसे निकल, तो स्टेम की हाइट निकालने के लिए पूरी हाइट में से आप न्यू को माइनस कर दीजिए, डायरेक्ट निकल जाएगा, ठीक। फिर इसमें जो आप कवर लेंगे 40 से 70, मतलब यहाँ से जो कवर लेंगे नीचे से बाहर डालने के लिए, फिर यहाँ से आप वगैरह बाहर डालने के लिए लेंगे 50 से 70 लेंगे, ठीक। आधार स्लैब की चौड़ाई 0.4 से 0.6, आधार स्लैब की चौड़ाई अभी जस्ट हमने जिस पर बात टॉपिक पर बात की इसी की ओर बता रहे हैं, ठीक। मेरे कहने का मतलब यही है। तो देखिए इस टाइम आधार स्लैब की मोटाई जो है इतनी होगी। आधार स्लैब की मोटाई, आधार स्लैब आपका यहाँ से यहाँ तक है, आधार स्लैब आपका यहाँ से यहाँ तक है, आधार स्लैब की चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक है, स्टेम की शीर्ष ऊंचाई यहाँ से यहाँ तक है, स्टेम की आधार, आधार की मोटाई यहाँ से यहाँ तक है। मैं इसलिए आपको कई बार ये वीडियो को बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से अच्छे वे में याद हो जाए और आप एक ही बार में एक ही वीडियो में कंप्लीट करने के बाद कॉन्टिलीवर बीम की जैसे की तैसे एकदम धज्जियाँ उड़ा दें, ठीक। तो यही कहने का मतलब है। यहाँ पर देखिए आधार स्लैब की मोटाई, आधार स्लैब की जो मोटाई है आपकी, आधार या स्लैब की जो है मोटाई यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी मोटाई, इससे आप 10 से 12 गुना रखेंगे तो आपका जो यहाँ से यहाँ तक तो अभी हमने बताया उसे बी बाई थ्री या बी बाई फोर या बी बाई फोर जो आप करेंगे जीरो पॉइंट थ्री बी आप इसे पाएंगे, ठीक। आप कहेंगे आप जीरो पॉइंट थ्री कहाँ से आ गया, तो ये थ्री है ना, जब इसे ऊपर लेके आएंगे तो ऑटोमेटिक एक जीरो बढ़ जाएगा और बी आपका गुणनफल में तो गुणनफल में ही रहेगा, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स ये आपका कुछ हद तक हमने बनाकर कुछ कम्प्लीटली बताया और हमारी भी कुछ आप परेशानी आप समझे तो बहुत अच्छा होगा। जैसा कि हमारे कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स कि जो बच्चे हैं, मान लीजिए आपने इंजीनियरिंग कंप्लीट कर ली, अच्छी बात है, आपने पेपर वगैरह दे ली, बहुत अच्छी बात है, आपका अच्छा स्कोर हो और अच्छी बात है, आप जिन्हें जहाँ से भी पढ़ा होगा वगैरह वगैरह। तो देखिए फ्रेंड्स मेरे कहने का मतलब है यदि आप किसी भी वीडियो को देखेंगे तो आपका जो है ना मनोबल बढ़ेगा। आप जब इस रिटर्निंग वाल को आप मान लीजिए साइड पर गए, आपको ऐसे फिगर बना कर दे दिया गया, अब यही फिगर आपको यदि बना कर दे दिया जाए तो आप और कभी का देखे नहीं रहेंगे तो कहेंगे क्या दिया है उल्टा सीधा बना कर, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इसे दे दिया जाए तो आप खुद ही नहीं समझ पाएंगे क्या उल्टा पुल्टा बना कर दे दिया है, और इसे दे दिया जाए तो आप यही सब कहेंगे उल्टा पुल्टा पता नहीं सब क्या बना कर दे दिए हैं, ठीक। इसीलिए फ्रेंड्स मैं कहता हूँ आपको, देखिए आज के डेट में ऑनलाइन युग है, आप मोबाइल में स्क्रॉल कर रहे हैं दस मिनट बीस मिनट इसमें भी दे दीजिए, आराम से देख लीजिए, ताकि आपका जो कंसेप्ट है क्लियर हो जाए। ऐसा है फ्रेंड्स कि देखिए हम लोग कंटिन्यू वीडियो वहाँ पर क्यों नहीं ला पाए। देखिए फ्रेंड्स मेरी भी पढ़ाई वगैरह चलती है तो वहाँ पर मेरे को भी देखिए प्राइवेट कॉलेज में अगर सेंटर वेंटर जाता है तो आप लोग जानते हैं थोड़ा बहुत इधर उधर हो भी जाता है। हालांकि गवर्नमेंट कॉलेज में जब जाता है तो इधर उधर कुछ हो भी नहीं पाता है, ठीक, आप इधर उधर का मतलब समझ रहे होंगे। तो वही है फ्रेंड्स, तो थोड़ा मुझे भी पढ़ना पड़ता है फिर आप लोगों के लिए कंटेंट बनाने में। अब इसी को कंटेंट बनाने में सर फ्रेंड्स आपको तीन दिन लग गए हैं और आप लोग समझेंगे कि इसमें क्या है वगैरह वगैरह, तो ऐसा नहीं फ्रेंड्स, ये सभी बहुत मेहनत से बनाए जाते हैं। हम लोग कहाँ से ढूंढ ढूंढ कर लाते हैं कि आपको अच्छे से अच्छे वे में समझ में आए, आपको जितना अच्छा से अच्छा में समझ में आए। लेकिन खैर चलिए, हम लोगों का काम है आपको समझाना और हम इसी तरह कंटिन्यू वीडियो, इसके बाद हम RCC फिफ्थ सेमेस्टर की जो है ड्राइंग लाने वाले हैं। और जैसे ये ड्राइंग में एक दो वीडियो और बची हैं आपकी, ठीक, इसके बाद हम कंटिन्यू लाएंगे। और यदि आप EG Polytechnic के सभी वीडियो को देख लेते हैं तो मैं गारंटी के साथ लिख कर दे सकता हूँ कि आपको कोई फेल नहीं कर सकता। जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।